दर्शकों, जात भी गंवाए और भात भी ना खाए वाली कहावत Aam Aadmi Party के सांसद Sanjay Singh पर एकदम सटीक बैठ रही है। Sanjay Singh और आप जिस कांग्रेस को कोस कर वो सत्ता में आए थे, वो उसी के साथ सत्ता के लिए गठबंधन को राजी हो गए। इसीलिए कहा जा रहा है कि आपने अपनी राजनीतिक प्रासंगिकता भी खो दी है और सत्ता भी नहीं पा पाई। तमाम तरह के विवादों में घिरी आपके सबसे बड़े नेता भ्रष्टाचार के आरोप में जेल में हैं और बाहर बाकी के वरिष्ठ नेताओं को डर लगा हुआ है कि कहीं जो सांसद जीत कर आए हैं, उनके तीन जो सांसद जीत कर आए हैं, कहीं वो इनके साथ खेला ना कर दे और वो BJP में शामिल ना हो जाए। Sanjay Singh को डर है कि पंजाब के आप सांसद रहे सुशील कुमार रिंकू की तरह आपके इस बार के जीते हुए उनके तीन सांसद बेवफा ना हो जाएं। तभी तो Sanjay Singh तोड़ने जोड़ने की बात करने लगे हैं। दरअसल Narendra Modi के तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने और सांसदों के मंत्री पद की शपथ के बाद अब विभागों का बंटवारा हो गया है। धीरे-धीरे सभी मंत्री अपना कार्यभार संभाल रहे हैं। इस बीच Aam Aadmi Party के नेता और राज्यसभा सांसद ने विभागों के बंटवारे को लेकर BJP के नेतृत्व वाली एनडीए सरकार पर हमला बोला है। उन्होंने तंज कसते हुए कहा कि एनडीए के घटक दलों को झुंझुना मंत्रालय दिया गया है। आप सांसद Sanjay Singh ने कहा है कि BJP के नेतृत्व वाली तथाकथित एनडीए सरकार के मंत्रालय की घोषणा हुई। तथाकथित गठबंधन इसीलिए कहा क्योंकि अभी भी इस सरकार को Modi 3.0 कहा जा रहा है। एनडीए के घटक दलों का मंत्रालय देखें तो न गृह मिला, न रक्षा, न वित्त, न विदेश, न वाणिज्य, न कृषि, न शिक्षा, न स्वास्थ्य, न दूरसंचार मिला, केवल झुंझुना मिला। Aam Aadmi Party के नेता Sanjay Singh ने आगे कहा कि ये पहला संकेत है BJP की जो कार्यशैली है घटक दलों को समाप्त करना, उसकी शुरुआत हो गई है। जब ये लोग नवीन पटनायक के साथ थे तो उनके साथ कैसा बर्ताव किया। उद्धव ठाकरे का तीर कमान चुराया, शरद पवार की घड़ी चुरा ली। दस साल में इन्होंने पार्टियों को तोड़ा है। घटक दलों को अभी जैसे झुंझुना मंत्रालय दिया गया है, अब अगला चरण इन पार्टियों को खत्म करना होगा। Sanjay Singh ने यह भी कहा कि अगर BJP का स्पीकर बन गया तो तीन खतरा होगा, संविधान की धज्जियां उड़ाई जाएंगी, एनडीए के घटक दलों को तोड़कर BJP के साथ मिलाया जाएगा और कोई भी मनमाना बिल सरकार लेकर आएगी और विपक्ष के सवाल उठाने पर उसे मार्शल से बाहर फेंकवाया जाएगा। उन्होंने आगे कहा कि जेडीयू और पूरे प्रदेश को उम्मीद थी कि रेल मंत्रालय बिहार को मिलेगा, लेकिन उन्हें मछली मंत्रालय दे दिया गया। एक गठबंधन सहयोगी को जहाज मंत्रालय दिया है, लेकिन उसमें है क्या बचा हुआ अब सब तो पहले ही उन्होंने अपने दोस्तों को दे दिया है। जीतन राम मांझी ने कहा कोई काम छोटा बड़ा नहीं होता। इस पर आप नेता ने कहा कि मांझी जी कह रहे हैं कि कोई काम छोटा बड़ा नहीं होता तो अमित शाह बन जाएं मत्स्य मंत्री और ललन सिंह को गृह मंत्री बना दें। दरअसल Sanjay Singh BJP का स्पीकर इसलिए नहीं चाहते हैं क्योंकि उन्हें डर है कि आपके सांसद कहीं BJP में ना शामिल हो जाएं। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।